गुद मॉर्निंग इस्टुडेंट्स, यानि कि अस्पताल का अनुभब, तो इससे भी पहले मैंने आप लोग को इस चेप्टर का कुछ पार्ट्स जो है समझाया था, आज मैं आप लोग को फिर से इसके जो कुछ पार्ट है वो समझाने जा रहा हूं, ध्यान से सुनेंगे, यानि नग्मा के बारे में दो परेंगे, यह अपना एक्स्प्रियेंस को साजा कर रही है, जिसकी उम्र 74 यानि की 74 वर्स है, I had an operation to have cataracts removed from my eyes, यह बता रही है कि इनका एक operation हुआ, आख का एक operation हुआ, जो जिसका यह अपने अनुभग को आप लोग के साजा करने जा रही है, The surgeon had warned me not to expect too much from the operation, यानि कि जो surgeon डॉक्टर थे, उन्होंने इनको सराह दिया, यानि समझाया कि आप बहुत ज़्यादा एक्स्पेक्ट ना करें, यह कि उम्रे क्या है, 74 है, जो operation के पाद बहुत ज़्यादा दिखेगा, या कुछ परिवर्तम बहुत ज़्यादा परिवर्तन ह वैसा नहीं है, और चुकि इनका उम्री भी बहुत ज़्यादा था, इसलिए उनको यह भी सला दिया गया है कि इसको बहुत दिनों तक आप रख भी नहीं सकते, यानि कि लेट नहीं कर सकते operation कराने के लिए, I went for the operation unwingly, but now I am sub-solutely delighted, I can see almost as well as I could when I was young woman, I was well looked after, the nurses in spite of being really busy, always found time to ask if I wanted anything. जब इनका operation हुआ, जब operation हुई, तो यह क्या होए कि जैसा बहुत अच्छा इनका उन्भव रहा, यह अच्छे से किसी चीज़ को देख सकती थी, जैसा यह पाले देखा करती थी, उस तरीके से इनके आँखों में रोहनक आगे, अपरेशन के बाद इन्होंने नर्स यानि सेविका को देखा, जो वहाँ पे हमेसा तयार रहती थी और ब्यस्त रहती थी, किसी भी काम को करने के लिए, जो यह चाहते थी, यानि इनकी सेवा करने के लिए वो हमेशा क्या रहती थी तैयार रहती थी और वो नर्स जो थी वो इनकी देखरेक हमेशा लगतार अच्छे तरीके से किया करती थी जब इनके आँखों में ऑपरेशन के वाद जो पट्टी बांधी गई थी और जब ये पूर रूप से देख नहीं सकती थी तो उनको सौच के लिए बाथरूम तक ले जाने और ले आने का कार ये नर्स ही यानि सेविका ही कराय करती थी तो ये कर रहे हैं कि उस सेविका इनके लिए बहुत बहतरी महिला थी जो इनकी देखरे अच्छे तरीके से किया करती थी नेक्स्ट इस हमीद हमीद का जो उम्र है वो 56 वर्स है हमीद 56 वर्स का है वेन आई वक अप इट केम टू मी आज ग्रेट सर्प्राइज ये बता रहे हैं कि जब उठें तो इन्होंने के पा आई हैड बिन फान फ्रोजन ओन दा पार्थ बेंच फियर आई हैड बिन स्लिपिंग इन दा ओपें यह जब इस वो के उठें तो इनको एक चरिक चकित करने वाली घटना क्या थी कि इनको सेविका ने बताया कि यह पाए गये हैं किसले ठंड लगने की वज़े से ठंड रहा था और यह खूले में बगीचे में जो स्वे हुए थे तो इनको ठंड लग गई थी जब खूले में स्वे हुए थी दिस से डाट दॉफ फ्रोश्ट्री वेदर माइट वेल हैब रिजल्टेट इन माई डेट और इनको यह भी बताया गया कि जो इस तरह का मोसम था और इनको ठंड लगी हुई थी इस कोल्ड की वज़े से इस मोसम में इनकी मृत्यू का कारण भी हो बन सकता था बट ऑल दॉफ डॉफ गिव मी अच्छे कप एंड दिस्चार्ज मी लेकिन इनके लिए अच्छा यह था कि डॉक्टरों ने चिकिस सगों ने लगन से उनकी मेहनत से यह ठीक हो गये हैं डॉक्टरों की लगन और मेहनत के कारण यह ठीक हो गये हैं और इनको होस्पिटल अस्पताल से छुदकारा दिया गया बट बिफोर आई लेट दे पूट मी इन टॉट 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 वीट है लोकल सोसल वरकर और उहां जाने से पहले चुकि हमीद प क्या कर दिया कि टॉट मतलब छुना नहीं यहां पर टॉट में क्या हो कि जो लोकल सोसल वरकर समाज से भी जो थे उनका इनको एड्रेस दिया गया उनके पास पहुचाया गया ताकि यह उस सोसल जो समाजिक से भी है समाज से भी है वो इनका अच्छे से देखरे कर सके तो ये था experiences in hospital का कुछ parts जो अलग-अलग मरीजों ने अपना अनुभब को आप से साजा किया.